बीबी को एक, दो, तीन, चार बच्चे हो और उसकी एक, दो, तीन गलती पर पती के ओर से तलाक दे दी जाए फिर उसकी साधी ना हो और वह जिसम बेचने वाली आवरत हो जाती है ऐसी इस्तिति आ सकती है तो मुस्लिम कमेटी में तलाक क्यों जबकि हिंदू धर्म में तलाक का पर्था नहीं है मेरा गुजारी से है डाक्टर जाकीर से कि आपके जवाब पर सवाल पैदा हो सकती है अगर मुझे आप संतुष्ट पुर्वाग जवाब दे देंगे तो मैं इसी वक्त मुस्लिम धर्म कबूल कर लूँगा क्योंकि मैंने बिभिन जलसों में गया और देखा कि हिंदू धर्म गलत है मुर्ति पूजा गलत है तो आज मुसल्मान भाईयों दस हजार बिस हजार की कुर्वानी करते हैं लेकिन पंस रुप्या का एक बक्रा धाकर भैसा खरिद कर सारे आम में नहीं छोड़ सकते हैं और मुर्ति पूजा गलत है तो मैं आपसे गुजरित करूँगा बार बर दरखस करूँगा कि आप मुझे सत्कुष्ट कर दिए मैं इसी वक्त कबूल करूँगा मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा हिदाद देना अल्लह के हाथ में मैं आपको जवाब दूँगा इंशाला भाई साथ आपका सवाल है कि इसलाम मजभ में अगर कोई औरत गलती करती है एक दो तीन चार बच्चे है एक दो तीन गलती करती है मुसल्मान उसे तलाग दे देता है फिर वो औरत जाके बाजारी औरत बन जाती है हिंदू धरब में तलाग है यह नहीं तो इसलाम धरब में तलाग क्यों है बेसिक आपका सवाल है का इसलाम मजभ में तलाग क्यों है बरावर हिंदू मजभ में नहीं यह आपका बेसिक सवाल का इसलाम मजभ में तलाग क्यों है क्यों तलाग है आपके इसाफ से तलाग नहीं होना चाहिए अक्सर मजाहिब में तलाग नहीं है डिवोस नहीं है Christianity में भी आप पढ़ेंगे Christianity में Gospel of Matthew Chapter No. 5 उसमें पढ़ेंगे Verse No. 31 और 32 It has been told of the old time that thou shall not give a bill of divorce But I said to you पहले कहा गया था कि डिवोस देना गलत है लेकिन मैं कहता हूँ Unless आपकी बीवी किसी और के साथ गलत काम करते है फिर ही आप डिवोस दे सकते है तो ये Bible में डिवोस की एक शर्त है उसके इलावा डिवोस नहीं दे सकते है और हिंदू मजब में बिलकुल सही फर्माते है हिंदू मजब में डिवोस ही नहीं है ये इंडिया में जो हो रहा है वो इंडियन पिनल कोड है मैं बिलकुल आपकी बास से सहमत हूँ इसलाम मजब में डिवोस क्यों है इसलाम मजब में डिवोस है लेकिन ये आखरी मरहले पे आप इसको इस्तिमाल करना चाहिए क्योंकि निकाह एक मिसाख है जो कुरान मजीद में लिखा है निकाह इस अ मिसाख कॉंट्राक्ट बिट्वीन मिया भीवी और और मर्द तब शादी करते हैं निकाह एक मिसाख है सेक्रेट कॉंट्राक्ट है हम मिया भीवि होंगे अभी कितने पार आप जब बिजनेस करते हैं पार्टनर के साथ अक्सर business अच्छा चल जाता है कई बार partner आपको पसंद नहीं आता है होता है कि ने तो आप क्या करते प्यार से उसके साथ पाठ हो जाते इसलिए जब ये contract आप मिया बीवी का करते है contract करते है टाइप आप contract रहेते हैं इसलिए अच्छा रहेंगें लेकिन जब शादी होने के बाद चंड साल बाद हो सकता है दो साल बाद चार साल बाद हो सकता है दस साल बाद आपको पता लगता है कि हम लोग एक दुस्रे के compatible नहीं है जरूरी नहीं है कि बीवी गलत होना चाहिए या शोहर गलत होना चाहिए बहुत से बाद दोनों अच्छे वट compatible नहीं है तो अगर मिया भी वी compatible नहीं है हो सकता है दोनों अच्छे है लेकिन compatible नहीं मतलब इन्नों में बराबर जचता नहीं है आप आईए मगरबी मुलके जो customs है इसलिए बोच पार सांट में करें तो नहीं मिलें खाना इस्टाइन सॉब्यता में मांते हैे मोडेस्ट हूं Western वे Sultan कंट्री बिक्णी में घुमते हैं आपकी बीवी बिक्णी होए अब्ट दे माएगे के उसकू ना मी और रापकी बीवी बिकिनी में घुमेंगं एक तो आप तो बोलेंगे बै, जहाओ अपने, अपने घर पे जाओ, Western Country में चलता है, इनकी बीवी बिकिनी में घुमती हूँ उनको कोई फर्क ने और हो सकता है कि दोनों में से एक अच्छा नहीं है, हो सकते हैं दोनों अच्छे नहीं, तीन जीज़ हो सकती, दोनों अच्छे लेकिन compatible नहीं है, या दोनों में से शोहर अच्छा नहीं, या बीवी अच्छी नहीं, या हो सकता है कि दोनों अच्छे नहीं, तो ऐसे मुक्के पे कुरान मजीद में अल्ला सुभानाओं ताला ने तरीके दिखाई किस तरीके से तलाग होना चाहिए। जब तलाग होता है तो तलाग के कुछ शरायत है कि पहले आपस में बीवी और शोहर बात करें। अर्बेटर लेका हो बीवी के घर के तरफ से बीवी के तरफ से अर्बेटर लेका हो समझता के लिए शोहर के तरफ से एक को बड़े को लेका हो समझता के लिए एक मीटिंग करो प्रॉब्लम सॉल्व करो समझता हो जाता है फिर भी ने प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो फिर आ मैं आपको डाला डेका बाओ मालूम पड़ता है अगर आपकी एक बहने है आप अपनी बहन के लिए अच्छा शोहर तलाश करते हैं मैं सब्सक्राइब अपनी बहन के लिए अच्छा शोहर तलाश करते हैं एक दम तैकी करने के बाद आपको बता लगता है कि एक साल बाद आपकी बहन आपके बास आती है वह शोहर जो आपने मेले तलाश के बिल्कुल गलत आद में क्या हो गया वो रोज मुझे मारता है क्या बादे है वो शराप करती हूं फिर भी ये रोज मुझे आके शराब पीके मारता है आप जाके उससे बात करेंगे भाई क्यों शराब पीता है प्यों मारता है नहीं मुझे मज़ा आता है आपके समझाने के बाद फिर भी नहीं मानता है हर रोज मारता है आप अपनी बहन को पसंद करेंगे कि उसक हुआ है बाइस आप मैं आपसे पुछना चाता हूं अगर आपकी भेर अपने अच्छा शोर तलाशuing एक सार बात पता चलता अब का वो आदमी अच्छा है शराबी है जुआ रियर रोज आपकी भेरें को मारता है उसके साथ गलत हरकथ करता है अपने दोस्तों को लाड़ से अपकी भेण के साथ होने के लिए तो आपको पता चलेगा तो क्या और यह अपbetन करेंगे आपकी भैंअ इसको जहलते रहे तो पती मिला है तुम उसी का सेवा करो एनि चुके हमलों का धर्म जो है जब बिवाफ हो जाती है अपकी बात में करो मैं आपकी बात कर रहा हूं धर्म पे बात में आउंगा मैं आप से पूछ रहा हूं आपके धर्म से ने पूछ रहा हूं मैं आप से पूछ रहा हूं कि पाकिस्तान रिपोर्टार में भाई साब पाकिस्तान को छोड़ो मैं आप से सब भाई साब मुस्लिम कमिटी के आउरतों से बाइसाब सुनो मेरी बात ना पाकिस्तान को छोड़ो हिंदुस्तान को छोड़ो मैं आप से सवाल पूछ आप मुझे सवाल किया मैं आप से सवाल पूछता हूं पाकिस्तान में क्या हो रहा है छोड़ो मुझे भी आपकी फिकर है आपको अग अगर नहीं समझती है तो मैं कीला बनाओंगा और उस कीले में मोटे रस्टी से बान करके उसको रखूँगा तुम क्या बादेंगे उनको नहीं अधर तलक का तो बात नहीं करेंगे अब दिखने में कैसे मुझे नजर आरा टेलेविशन पे मैं आपकी बीवी अगर एकदम अ परती है आप क्या उसको किले से बाद देंगे वह जापड़ आपको मारेंगी आप गिर जाएंगी फिर आप क्या करेंगे बोलो हम लों का जो आवरत है रोज मंदिर जाती है और प्रठना करती है अगर आपकी बीवी मिली है इस वार हमारे पती के लिए लंबी उमर अगर आपकी बीवी साहि ने हें तब क्या करते थे सब tactics फिनलों का गरते थे सिंजिक जिक लिए एक नैसे मखण शोर निकला तो होता है लेकिन हमारे मुसल्मानों के समाज में जाते हैं और देखते हैं कि रोज तलाक दिये जाते हैं रोज तलाक पे बाद में आऊंगा ना मैं पहले आप से पूछ रहा हूं अगर आपकी बीवी आपसे ऐसी हरकत करने लगी या आपका बेरनों वई आपके बेरन को रोज मारता अब क्या करेंगे एक पसंड हो गा दो पसंड बोते हमें एक पसंड बोता till आपका करी और आप किस्मत वाले भाई साब ने तमाम मुसलमानों का हम सोच रखने वाले हैं जब जवाब दूँगा आपको मैं आपसे सवाल पूछ तो आपके साथ इसी हरकत हुई आपकी भेन को अगर कोई रोज मारता है आपका भेनोवी रोज परिशान करता है लाल पीला करता है शराब पीता है जुवारी है तो आप क्या बोलेंगे भेन को मैं तो कदापी तयार नहीं होगा ये बात में क्या बोलेंगे आप उपने बेन को बेन को बोलेंगे कि ने छोड़ दो नहीं तुम जा उसके कदमों में जाके पड़े रहो तो कदमों में ही मारता है उसको कदमों में ही तुम मर जाओ कदमों में ही मर जाओ तो क्या ये इंसानियत है नहीं अईसे धर्म को मानते हैं जी अईसे धर्म को मानते हैं कि जो शोहर अगर पती के दुवारा मारे जाते हैं तो जन्नत का हगदर हो सकते हैं ये किदर लिखा है आप ऐसी किताब में मानते हैं अगर ऐसी किताब में लेगा तो हर शोहर अपने बी आप जो बोल रहे इसी लिए जितनी नाइसाफी ऑरतों पर हो रही हिंदुस्तान में उसकी वज़े यह है उसकी वज़े यह है कि हिंदू आरतों पर जब नाइसाफी होती है वो चुप-चाप जहिन करती है क्यूंग उसको आवाद उड़ाना चाहिए मुसल्मान आवरते भी नहीं मिलेंगा आपको बाई साव यहाँ पर कर्षे लेंगे कितने लोग का तलाक हो एक फिस्द भी नहीं मिलेंगा अभी तो हिंदू राष्ट है जो कोड़ में दायर कर दिया जाते हैं इसलिए तलाक तलाक की फिसद देखी जाएंगी तो मैकसिमम मैकसिमम दो या तीन होगा लेकिन ये दो या तीन फीसेद पे जो जुल्म होता है हो सकता है पांच फीसेद पे जुल्म हो रहा है तीन फीसेद आवरत आवाज उटा रही है हिंदू के अंदर कितना जुल्म हो रहा है वो सैन कर रही है क्योंकि लोग बोलते क्या वो जाएंगी जन्नत में क्या सही है ये ऐसा धर्म हो सकता है कि जुर्म करें अने तुम्हारा शोहर तुम्हारा इश्वर वो शराबी भी है जुवारी भी है तुमको मारता भी है तुम्हारे साथ दोस्तों से भलातकार कराता है फिर भी इश्वर कैसा इश्वर इश्वर एक है तुम्हारा शोहर नहीं शोहर इश्वर नहीं है बाई साब इश्वर एक है उपर वाला इश्वर है शोर कभी इश्वर होता नहीं हाँ शोर की इश्वर करना चाहिए लेकिन इश्वर करने की हद होती है अगर हद से बाहर हो जाता है तो इसलाम में इजाज़त है कि वो अलग हो सकते है शोर भी अलग हो सकत दरीक है, तलाख है, खुला है, निकाए फस्क है, तो इसके अंदर इसलाम में कहा गया है, कि शोहर की इज़त करो, ये भी कहा गया है शोहर को, कि बीवियों के अच्छा बरताओ करो, अल्ला के रसूल फरमाते है, कि सबसे अच्छे मुस्लिम वो, जो अपने खांदान के लोगों से अच्छे है, खुसूसां अपनी बीवियों के था, तो कुरान में लिखा है, और अधिस में भी लिखा है, कि आप अपनी बीवियों की देखबाल करना चाहिए, और बीवियों से कहा गया है, कि आप अपने शोर की देखबाल करना चाहिए कुरान में लिखाए कि तुरे बक्रा में सुरा नमबर दो आयत नमबर 187 में कि आपकी बीवियां शोहर का लिबास है और शोहर बीवियों के लिबास है लिबास मतलब एक दूसरे को पिनोक सहरा देते एक दूसरे को पूटेक करते है एक दूसरे को ब्यूटिवाई करते है ये इसलाम है इसा कॉंटराक्ट उसका मतलब ने कि अपने शादी कर दिये तो जुम भी करो इसलिए सबसे ज्यादा अगर आउरतों पर जुम हो रहा है वो हिंदुस्तान में हो रहा है कून बें दवा करेंगी मेरे पे जुर्म हो रहा, मेरी जन्नम बन रहे और मेरा भाई बोलता है जन्नत जाएगी कईसा ये, कईसा इंसाफ है इसे लोग दुआ करेंगी यसे भाई से मुझे निजात दो ये भाई से छुटकारा दो और इसलाम में जल्म करना हराम में जल्म बरदाश करना हराम में आप अगर जल्म का साथ देंगे तो आप भी दोशी है वो जन्नत में तो जाएंगी तुम जाएंगे नर्क में समझे बाई साब बाई साब, इसलाम में भाई का धर्म है, कि अपनी भेन की रक्षा करे, अकर भेन पे जूलम हो रहा भाई बोलेगा जाओ, तो भेन तो हो सकता है, सवर्ग में जाए, बिचारी बरताष करिए, तुम नर्ख में जाएंगे, तुमको कुण बचाएंगा, क्या भाई साब, आप नर्क में जाना चाहते हैं स्वर्ग में बाई साब इस सर मानता हूँ आपका बात आप स्वर्ग में जाना चाहते हैं नर्क में स्वर्ग में ही तो जाना चाहेंगे तो आप अपने बेन को नर्क बना रहे जिंदगी को और आप जाना चाहते हैं स्वर्ग में हाँ आप अगर अगर आउरत होती थी तो अगर खुदा आपको आउरत बनाता था और आप पे जुर्म होता था आप क्या करते थे हाँ वो धर्म होना चाहिए जो सारे इनसान को यक्सा मानता है कुरान शरीफ में लिखा गया है सुरह उजुरात में सुरा नमर उन्चास आयत नमर 13 में या अयुवन नासु इन्ना खलकनाकु मिन जक्रिन वा उन्सा वजळनाकु शुवन वकबा इला लितारफु इन्ना करमकु मिन्द लो यसकाकु मिन्द लो आलिम खबीर एए इन्सानों हमने तुमें एक जोड़े से बनाया मर्द और अरत के और आपको तक्सीम किया एक कबाईल में ताकि आप एक दूसरे को पहचान सको ना कि आप एक दूसरे से नफरत करो और सबसे बहतरी इन्सान वो जो तक्वा रखता है जो अल्ला सुबानाओ ताला के कहने पर अमल करता है इसे कहते हैं तक्वा कुरान में एक इन्सान दूसरे इन्सान से उचा कैसे हो सकता है ना जिन्स के बुनियाद पे ना पैसे के बुनियाद पे ना रंग के बुनियाद पे ना देश के बुनियाद पे लेकिन तक्वा के बुनियाद पे तक्वा मतलब गौट कॉंशिसनेस आप अच्छे इनसान बन सकते जबी आप अच्छे इनसान होंगे राइचेस इनसान आप खुद अपनी भेइन के लिए हक नहीं चाहते तो आप कैसे भाई यह फिर बाई साब आप अपनी भेइन को कहते है कि आप उसके कदमों में मरो और भेंड के अपर जुलुम तो इए यह का और पर संट में देखे जा क्ट आपको कैसे पता है आप तो बोलते चुप चाप रहो तो अवाज भी ने उठा रहे, तो मालूम केसा पड़ेंगा, मस्का मुसलमान आ औरते आवाज उठा रहे, ना, तो कर देखा गया है, यह पुछना चाहता हूं आपसे, कि अगर जुर्म हो रहा है, आपने बोले, कि उसे चुप चाप सहन करना चाहिए, बना वो छोड़के भाग जाएंगी तो हिंदू तो अच्छा मारो भी कुछ भी करो एश करो रोज मारो तो भी में साथ रहेंगी कैसा ये मज़ब है हिंदूस्तान में भी गलत है शोहर बीवी को थोड़ी मार सकता है रोज शराप पीके जुआ खेलके मारेगा तो पुलिस को पता चेलेंगे पूलिस भी अंदर कर लेंगा आपके बेहनों को आप समझेरें भाई साब करना मुश्किल पड़ता है क्यूंकि देखा गया कि जितने भीवी को तलाग दिया गया उसकी दुबारा साधी अगर नहीं करा सका तो वह बैचिया बन जाती है बाजार में जाके जिसम बैस्ती है अगर आपके यह राहे तो आप दूसरी शादी करा हो ना इसलाम में दूसरी शादी करना अच्छी बात है हमारे रसूल मुश्किल ने पहली बीवी जब की शी वास विड़ोड उनके शोर मर चुके थे अब समझे ना और जितनी भी बीवियां जो मुश्क रसलम की एक को छोड़के अकसर इधर विड़ोड थे या डिवोसी थे आप समझे ना तो इसलाम में अच्छी बात है अगर आप डिवोसी से शादी करते हैं इसमें बुरा थोड़ी है हमारे हिंदूस्तान में एक कलंग है डिवोसी से शादी करना इसलाम में ने सहाबा की दोर में तहाबिया भी एच्छी थे सहाबा भी अच्छे थे दोनों कंपाडबल नहीं थे तो अल्ला के रसुन हो का छोड़ दोबा दुरसे से शादी करो दोनों अच्छे थे लेकिन अपस में उनका मेलने होता था तो जुड़ा हो आप दुरसे से शादी करो आप दुरसे अगर फिट्ट ने हो रहा है तो आप पाट करो अच्छे तरीके से प्यार से मुबत के साथ उनको खाली पीजी कोट के अंदर जाके एक दूसरी कुष्ण मत शालो प्यार से अलग हो जाओ आप दूसरी शादि करो यह दूसरी शादी करेंगा यह सबसे बहतरी ने सारे इनसान कर देते हैं, तो मैं सोच वचार के देख लेता है। लेकिन अब देखेंगे इसलाम में तो सेयद है, पठान है, इनको काफ़ी मुचा दर्दार जाता है, जबकि जो निम निजासी के लोग हैं, जो दलित मुसल्मान हैं, उनके साथ बेदवाव जड़ातर किया जाता है। दूसरा कि ट्रिपल तलाग के बारे में बताईए, मेरा ऐसा मनना है कि इसलाम धों को बदनाम करने के लिए कुछ हिंदून संक्टरों ने ट्रिपल तलाग को बहु परचारित किया और बदनाम कर दिया। भारत के जंजन में ये मानना है कि मुसल्मान औरतों के साथ अच्छा बेवाव नहीं किया जाता खार, खासकर ट्रिपल तलाग को लेके, मैं चाहता हूँ कि इस पर अस्पूस्ट करा, ठैंक्यू मैं साथ में दो सवाल पूचे, पहला सवाल कि मैं केता हूँ कि इसलाम में जात पात नहीं है, तो इसलाम में सियद है, पठान है, ये सब क्या है? आल्ल्ह समा तल्ह अल्छा फर्माते है, सुरुजूरात में, सुन नम्र 49, आयत नम्र 13 में, या अयुवन नासु इन्ना खलकनाकु मिर्जकिन वा उन्सा वज़णनाकु शओंवन वा कबाईला लितारफु। इन्ना करमुक मिन्दल्ह यतकाखु। इन्नल्ह अल्मुन खबीर। ओ इन्सानों, हमने आपको एक जोडी से पेड़ा किया, सुम सिंगल पैर, एक जोडी से मर्द और और आउरत की, और आपको कबीले में तकसीम किया, टाके आप एक दूसरों को पेचान सके, ना कि आप एक दूसरे से नफरत करें आपको कबाल में तक्सीम किया तोकि आप एक दूसरे को पैच्छान सकें ना कि आप एक दूसरे से जगड़े या एक्तिलाफ पैदा करें और सबसे अच्छा इंसान वो है जिसके पास तक्वा है कुरान शरीफ में अल्ला समय ता फर्माते कि इनसान को पर्खा जाता है ना कि उनकी जाइदाद पे ना दौलत पे ना रंग के उपर क्या काला या सफिद ना अमीरिया गरीब लेकिन तक्वे पे अल्ला समय अच्छा से कितनी महबत है इतना खौफ है और तक्वा यी चीज़ है जो इनसान को उपर लेकि जाता है दूसरी इनसान से तो जाइद पात इस नाम में बिलकुल नहीं है और मुहमस अल्ला समय ने आखरी हजद अल्विदा में कहा कि ना कोई अरब गैर अरब से बहतर है ना कोई गैर अरब उपर हो सकता है तो जात पात इस नाम में नहीं है ये तो सर्नेम है खान, पठान, शेक, सायद ये सर्नेम है सर्नेम मतलब देशा होता है ना सर्नेम मिसाल की तोर पर इंडिया में कितने लोग का सर्नेम है देशाई सर्नेम है पटेल है, जोशी है जो भी है यह सरने में किधर भी कुरान या हदीस में नहीं लिखा गया है कि खान शेख से उपर है हाँ अजो अरबिक में हम किता किते हैं सर सर मतलों मोتरम तो उस तरीके से अरبी में शेक एक लगभ है जिसे अरबी के अंदर कहा जाता है मोतरम या कोई जईक इनसान को या कोई माजदा इनसान को वो अलग लगभ है लेकिन जातक कि सुने में इसनाम में कई भी जादपात उची नीची बात ही ने ये बिल्कुल गलत है लेकिन मैं जानता हूँ कि कुछ मुसलमान देहात में इसको मानते है कि मैं पठान हूँ तो और उचा हूँ मैं शेख हूँ तो उचा हूँ सेद हूँ तो उचा हूँ कि मीडिया काफी तीन तलाक उच्छाल रही है और इसका क्या जवाब है अफ्सोफ की बात है कि माश्रे में मुस्लमान के माश्रे में तीन किसम की तलाक है मुसर्मान के माश्रे में, सुसाइटी में एक तलाग बिदत तलाग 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 एक साथ में को हो जाती है एक तलाग हसन जो तलाग दो एक महा रुको हैस के लिए फिर तलाग दो फिर रुको फिर दीसरा तलाग दो और दीश रहे तलाक के अहभसन जो बिलकुर सघी तरीका है जो कुरान शरीफ के है तलास दो और तीन महारको कुरान के आयते फुरे बक्रामी फुरे निरू अमधरラब दो आयत नमधर सौथ टेक में लिख transmitMe लिखा हुआ है कि जब भी आप तलाक देंगे तो तीन महा, या तीन हैस की इद्दत है, तो तलाओ पूरे मुकम्मल होने के लिए तीन महा, तीन मेंस्ट्रियो साइकल और थ्रीममंद्ली कोसिस मस्ट है, कंपल सरी है. अब सोफ की बात है कि ये जो एक्तिलाफ उम्मत में है उसके एक वज़े है एक सभी हदिश अबन अबास में दिलावन वो फरमाते है कि मुम्मत स्वालों के दौर में तीन तलाख एक ही मानी जाती थी हदरत अबुबगर के दौर में तीन तलाख एक ही मानी जाती थी उस सिटुएशन को देखे वो कैए अगर कोई शक्स तीन दे दिया तो तीन हो जाती है इस हदीश के वज़े से जो अक्तिलाफ उम्मत में हैं और कई उल्मा में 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 पैसक आयत नमर एक से साथ जो खुरान मजीद में तलाक का जिकर है उसके अंदर ये है कि कब भी कोई डिफरेंस और ओपीनियन कोई जगड़ा हो जाता है शोवर और बीवी में तो पहला शोवर बीवी बेट के बात करे ऐसा नहीं कि बीवी ने नमक ज्यादा जाल जिया और तलाक तलाक क्ये दिया और तलाक हो गया अगर बीवी नमक ज्यादा जाला बोले आपको नमक कम जाएए मामला सुल जाएएगा बेड के बात करो फिर भी बात नबने तला तला ऊब पहरमाता है सुरह निसा में सod 49 आट 35 में कि आपके दर्मान एक हकम रखो एक अर्बिटर एक अर्बिटर बीवी के तरफ से एक अर्बिटर शोर के तरफ से अर्बिटर हकम रखो बीवी के तरफ से और शोर के तरफ से और मामला को सुझा लो फिर भी अगर बात नहीं माने तो आप फिर तलाक दे सकते हैं तो तलाक दे प्रियाद है कि हैस के वक्त तलाक मत दो जब आप घुसे में तलाक मत दो शराप के आलत में तलाक मत दो उसके बाद जब तलाक दिया जाता है तो तीन माहा रुकना चाहिए तलाक के आहसन है जो बिल्कुल सही तरीका है तलाक दो और तीन माहा रुको और तीन माहा के अंदर अगर आप रुजू करना चाहते हैं, अपने बीवी से, तो रुजू हो सकते हैं, अगर तीन माह तक, आप समझते हैं, मुझे मेरे बीवी से अलग होना ही चाहिए, तो तीन माह के बाद, इद्दत गुजरने के बाद, आप दोनों मिया बीवी नहीं रहते हैं, आप अलग हो अक्सर मुसल्मान भी नहीं जानते हैं कुरान की आयत क्या है कुरान शरीफ में लिखावा एस वरे बक्रा में सुना नमदो आयत नमदो सब अबतीस में कि अगर वो शक्ष अपनी पुरानी भीवी से फिर से शादी करना चाहता है तो मत रुके तो अगर तलाक हो चुका है सही के तरीके से तलाक के आसन के तरीके से और तीन महा हो गए इदद गुजर गए छे मैंने बाद अगर लगा जो मैंने क्या गलत किया मैं फिर से शादी करना चाहता है तो वो आदमी अपनी पुरानी बीवी से फिर से निका कर सकता है लेकिन नया निका नया महर नया निका नय मैर जो कई مسلمان नहीं जानते अफसूस की बात है कि हम मुसल्मान Qur'안 को तर्जुमे के साथ पढ़े हैं सवक्षित को तर्जुमे के साथ पढ़े हैं अगर हम Qur'안 शेरीफ को सही तरीके से पढ़ेंगे और सही अंधित में अमल करेंगे फिर से आप जाते हैं फिर से शादी कर सकते हैं तीन बार जायश है तीसरे बार आखरी बार है उसके बाद आप फिर से शादी नहीं कर सकते हैं जब तक वो दूसरी के तीसे शादी नहीं करें लेकिन मैंने अपनी जिन्दगी में एक भी शक्स मेरे जिन्दगी में नहीं आया जो तलाक के आऊसन किया सही तारीचे से तलाक दिया इङलाद हो गये फिर निकाओ उगये फिर इङलाद हो गया फिर निकाओ हुआ मैंने कोई भी शख्त मेरे जिंदगी में पूरे दुन्या में ऐसा शख्त के बारे में सुना Muslims जो सही तरीचे से किया और बिछड़ गया फिर से शादी की फिर से बिछड़ गया फिर से निकार के फिर बिछड़ गया फिर बिछड़ गया फिर शादी करना चाता है अगर आप सही तरीकी से कुरान के उपर अमल करेंगे तो यह नोबत आएंगी नहीं और कुछ लोग जो इसलाम को मज़ाग बनाएं और क्या कहते एच्छा अगर एक साथ में दे दिये तीन तलाग दे दिये हो गए अभी क्या हलाला करो कुरान कहता है तीन तलाग एक साथ में भी देंगे तो एकी होती है मुम्मます हязताुमर के दोर में रजलावन उनने कहा था कि हम उसे कहने सकते हैं क्या वगलत है लेकिन अल्मा ये कहते है निस रजकत प्रथ बन तहिमिया शेकिन तहिमिया वो कहते है यह हजबत उमर मैं लाबी प्रीज़ अन वो महमोस सोलानिंन ने जो कहा उसके उमपर नहीं है इसलिए हमें बात मानना चाहिए गुरान और अल्ला की रसूल की इसके अंदर हदरत उमर में लाभी पीज़ दे थे उन्हें रुजू किया इसलिए वो कहते के तीन तलाग भी होईगी तो एक ही होती है तीन नहीं होती इसमें उम्मत का इक्तिलाफ इसलिए है दीने पौर इसलिए पौर अन्हें की नादा नहीं है तो उनकी जहलत है समय क्या करना चाहिए एं प्रकर का जिस्ची lottery हैं हम मुसलमानों को ये तलाग का तरीकाज सही तरीका है तराग के ओसंद को आम करना चाहिए और ये कहना चाहिए और Jenkins बन्याद पर तलाव दी जा सकती है कब दी जा सकती है कैसे मुख्य पर दी जा सकती है देना चाहिए के ने तो ये सब अगर हम मुसल्मान आम करें हैं तो इन्शालला ये एक्तिलाफ जो उम्मत में हैं वो नहीं रहेंगा और मीडिया उसे उछाद रहेंगे